नमस्कार सभी बच्चों को नमस्कार। Question 6.9, आपको लग रहा था कुछ क्वेश्चंस में तो आप नमस्कार बोलते हैं, कुछ में नहीं बोलते। देखिए, जो हम क्लास पढ़ा रहे होते हैं उसमें जो रिकॉर्डिंग करते हैं उसमें हर क्वेश्चन नमस्कार थोड़ी बोलते हैं, क्यों हाँ आपसे बात नहीं करते, हम तो बच्चों को पढ़ा रहे होते हैं, वो क्वेश्चन शूट हो जाता है अपने आप। नहीं, शूट मतलब कोई पिक्चर नहीं है, तो एक वर्ड अच्छा लग रहा है तो हमने बोल दिया। और जब इंडिविजुअल आपको बता रहे होते हैं तो आपको नमस्कार करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स नाइन क्या, 6.9 क्या कह रहा है? A pair of adjacent coils has a mutual inductance of 1.5 Henry. आपने पढ़ा होगा म्यूचुअल इंडक्शन में, जब एक कॉइल होती है, आपको ध्यान हो, एक कॉइल होती है, ठीक है, उसमें आप करंट फ्लो कराते हैं और दूसरी कॉइल बगल में होती है, ठीक है, उसमें एक गैल्वेनोमीटर लगाते हैं। तो जब इसमें करंट चेंज करते हैं तो इसमें अपने आप डिफ्लेक्शन होता है। क्यों? जब इसमें करंट फ्लो होती है तो इसमें एक मैग्नेटिक फील्ड बनता है और वो मैग्नेटिक फ्लक्स दूसरी कॉइल से पास होता है, उसकी वजह से अपने आप एक ईएमएफ इंड्यूस होता है। ये कंसेप्ट आप जानते हैं, ठीक है। तो वही म्यूचुअल इंडक्शन का कंसेप्ट है। ध्यान से क्वेश्चन को पढ़िए, हम बार-बार कहते हैं क्वेश्चन को ध्यान से पहले पढ़िए। क्वेश्चन कह रहा है कि a pair of adjacent coils has a mutual inductance of 1.5 henry. पूरा क्वेश्चन फुल स्टॉप तक ना पढ़िए। गिवन क्या है? एम किया है 1.5 henry, henry is the unit इसकी होती है। If the current in one coil changes from 0 to 20 ampere, मतलब पहले पहली कॉइल में करंट 0 एम्पियर थी और चेंज होके करंट आ गई 20 एम्पियर, यानी बढ़ गई। अगर 20 से 0 करेंगे तब भी वही कंसेप्ट लगेगा, क्योंकि जब करंट चेंज होती है तो मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है एक कॉइल में, और वो चेंज मैग्नेटिक फील्ड जो होता है वो दूसरी कॉइल सेंस करती है, ठीक है। क्या बता रहा है? इन 0.5 सेकेंड, टाइम दिया है 0.5 सेकेंड, टाइम दिया है 0.5 सेकेंड, इतने टाइम में वो सेंस करती है। क्वेश्चन कह रहा है कि what is the change of magnetic flux linkage with the other coil, यानी आपको दूसरे कॉइल में कितना फ्लक्स लिंक हो रहा है, d phi, d phi B आपको निकालना है, ठीक है। अब आप जानते हैं कंसेप्ट क्या है। हम जानते हैं कि जब एक कॉइल में करंट फ्लो होती है तो उस कॉइल में मैग्नेटिक फील्ड बनता है, वो मैग्नेटिक फील्ड दूसरी कॉइल से पास होता है और दूसरे में ईएमएफ इंड्यूस होता है। तो ई बराबर आप जानते हैं minus d phi B upon d T, जिसकी वैल्यू होती है minus M D I by D T, ये हम जानते हैं।
We know that. अब आप कहेंगे हम नहीं जानते हैं, तो अब जानिए भाई, बिना जाने काम नहीं बनेगा। इसकी ज़रूरत फिलहाल है नहीं, क्योंकि इसके इक्वल इसलिए हमने लिख दिया, हमको इसकी ज़रूरत है, इसलिए इन दोनों को हम लेके चलेंगे। तो minus d phi B upon d T is equal to minus M D I upon D T. अब चूंकि ई का यूज़ तो होना नहीं है, अब वैल्यू उठा के रख दी जाए, ठीक है, रखिए वैल्यू उठा करके, तो डी टी डी टी तो कट ही जाएगा ना, तो टाइम से कोई मतलब नहीं है, माइनस भी कट जाएगा। तो आपको डी फाइव बी निकालना है और एम और डी आई क्या हो जाएगा, change in current I two minus I one. तो एम दिया है वन पॉइंट फाइव और आई टू दिया है ट्वेंटी, I one दिया है जीरो, तो पंद्रह दूनी तीस, थर्टी, तो डी फाइव बी आ जाएगा थर्टी। थर्टी क्या वेबर, इसकी यूनिट होती है वो वेबर होती है, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो गया।